नमस्कार, आपका स्वागत है Tiwari Academy में। आज हम बात करेंगे कक्षा 7 में दूर्वा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक में नौवें पाठ की, जिसका शीर्षक है विश्वेश्वरैया। आप कहेंगे यह कैसा नाम है? यह नाम एक व्यक्ति का है, कोई आम या साधारण व्यक्ति नहीं, एक बहुत ही महान शख्सियत का नाम है। तो चलिए जानते हैं इस अध्याय में मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया जी के बारे में। लेकिन इससे पहले कि हम इस अध्याय को पढ़ें, समझें, जानें, क्यों ना एक काम करें कि इस अध्याय के, इस कहानी के जो शब्दार्थ हैं उनको पहले समझ लें, ताकि हमें यह कहानी को समझने में आसानी हो, सरलता से हम इस पाठ को समझ पाएँ। तो बच्चों, सबसे पहला शब्द जो हमारे सामने है वो है मंडराना। इसका मतलब होता है चारों ओर घूमना। भाई आपने यह शब्द पहले भी तो सुना होगा, मंडराना। इसका मतलब होता है क्या? चारों ओर घूमना। मेरे आसपास मत मंडराओ, यानी मेरे चारों ओर मत घूमो। मूसलाधार वर्षा, इसका मतलब होता है तेज बारिश होना। निहारना, इसका मतलब होता है देखना। मुझे मत निहारो, यानी मुझे मत देखो। बुदबुदाना, बुदबुदाना का मतलब होता है धीरे धीरे बोलना। दोनों दोस्त आपस में बैठकर बुदबुदा रहे थे, इसका मतलब धीरे धीरे आपस में बोल रहे थे। उपनिवेश का मतलब क्या होता है? वह देश जिस पर किसी अन्य देश का अधिकार हो, जहां पर कोई देश दूसरे देश पर अपना अधिकार जमा ले और वहां के समस्त प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का उपभोग करे, उसे ही कहते हैं ना उपनिवेश। इसके बाद है आत्मसात करना। आत्मसात करने का मतलब होता है आचरण में ढालना, उसको अपने आचरण में लेकर आना। मस्तिष्क, मस्तिष्क का मतलब होता है दिमाग। ऊर्जा का तात्पर्य है इस अध्याय में शक्ति के साथ। असीमित का मतलब जिसकी कोई सीमा न हो, असीमित। अंतर्दृष्टि, इसका मतलब होता है समझ। और आकृति का मतलब होता है बच्चों आकार। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब हमने जब शब्दार्थ समझ लिए हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इस खास अध्याय को, जिसका नाम है विश्वेश्वरैया। तो देखिए, आप सबसे पहले इस चित्र में लड़के को तो देख ही रहे हैं, देख रहा है प्रकृति के मनोहर दृश्य को। बादल है, है ना, पेड़ पौधे हैं, नदी बह रही है।
तो अब चलिए देखते हैं क्या लिखा है। लिखा है कि आकाश में अंधेरा छाया हुआ था। बादल आकाश में मंडराते हुए एक दूसरे से टकरा जाते तो बिजली चमक उठती और गर्जन होता। भाई आपने भी तो बादलों की गर्जना सुनी होगी। फिर मूसलाधार वर्षा होने लगी। कुछ ही देर में गड्ढे और नालियां पानी से भर गई। छह वर्षीय विश्वेश्वरैया अपने घर के बरामदे में खड़ा इस दृश्य को निहार रहा था। गली में पंक्तियों में खड़े पेड़ बारिश में धुल जाने के कारण साफ व सुंदर दिखाई दे रहे थे। पत्तियों और टहनियों से पानी की बूंदें टप टप गिर रही थी। थोड़ी ही दूरी पर हरे भरे धान के खेत लहलहा रहे थे। जहां विश्वेश्वरैया खड़ा था वहीं निकट की नाली का पानी उमड़ घुमड़ रहा था। उसमें भंवर भी उठ रहे थे। उसने एक जलप्रपात का रूप धारण कर लिया था, मानो छोटा सा झरना बह रहा हो। वह एक बहुत ही बड़े पत्थर को अपने साथ बहाकर ले जा रहा था, जिससे उसकी शक्ति का प्रदर्शन होता था। विश्वेश्वरैया ने हवा और सूर्य की शक्ति को भी देखा था। सामूहिक रूप से वे प्रकृति की असीम शक्ति की ओर संकेत कर रहे थे। प्रकृति शक्ति है, मुझे प्रकृति के बारे में सब कुछ जानना चाहिए, वह छोटा सा लड़का बुदबुदाया, यानी धीरे से धीमे से बोला। फिर उसने थोड़ी दूरी पर निर्भीकता से मूसलाधार वर्षा में खड़ी एक आकृति को ताड़पत्र की छतरी हाथ में लिए देखा। वह उसे तुरंत पहचान गया। उसके कपड़े फटे हुए थे। वह कमजोर और भूखी लग रही थी। वह एक झोपड़ी में रहती थी। उसके बच्चे कभी स्कूल नहीं जाते। वह गरीब थी। विश्वेश्वरैया ने सोचा, वह इतनी गरीब क्यों है? उन्होंने बड़ी गंभीरता से प्रकृति और गरीबी के कारण के बारे में जानने का प्रयास किया। वह परिवार के बड़ों से इन बातों का उत्तर जानना चाहते थे। वह अपने अध्यापकों से भी जिरह करते। वह उनसे प्रकृति के बारे में पूछते, ऊर्जा के कौन से प्रचलित स्रोत हैं, कैसे इस ऊर्जा को पकड़कर इस्तेमाल में लाया जा सकता है। वह यह भी पूछते कि आखिर इतने लोग गरीब क्यों हैं, नौकरानी फटी साड़ी क्यों पहनती है, वह झोपड़ी में क्यों रहती है, क्या उसे अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजना चाहिए। धीरे धीरे इस लड़के को प्रकृति और जीवन के बारे में अंतर्दृष्टि यानी समझ प्राप्त होने लगी। उन्हें महसूस हुआ कि ज्ञान असीमित है, उसे बिना रुके सीखते रहना होगा, तभी उन्हें उन प्रश्नों के उत्तर मिल सकते हैं जो उन्होंने उठाए थे। उन्होंने निश्चय किया कि वह जीवन पर्यंत तक छात्र बने रहेंगे, क्योंकि बहुत कुछ सीखना बाकी है। इसी संकल्प में उनकी महानता की कुंजी थी। मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया का जन्म मैसूर, जो कि अब कर्नाटक में है बच्चों, वहाँ के मुद्देनाहल्ली नामक स्थान पर 15 सितंबर सन 1861 को हुआ था। उनके पिता वैद्य थे। आप जानते हैं ना वैद्य का मतलब क्या होता है?
वर्षों पहले उनके पूर्वज आंध्र प्रदेश के मोक्षगुंडम से यहाँ आए और मैसूर में बस गए थे। दो वर्ष की आयु से ही उनका परिचय रामायण, महाभारत और पंचतंत्र की कहानियों से हो गया था। बच्चों, पंचतंत्र के बारे में तो आपने सुना ही होगा, है ना? ये कहानियां हर रात घर की वृद्ध महिलाएं उन्हें सुनाती थी। कहानियां शिक्षाप्रद व मनोरंजक थी। इन कहानियों से विश्वेश्वरैया ने ईमानदारी, दया और अनुशासन जैसे मूल मानवीय मूल्यों को आत्मसात किया, यानी अपने आचरण में लेकर के आए। बच्चों, आप तो जानते ही हैं, हम जो भी शिक्षा प्राप्त करते हैं, चाहे वह किसी कहानी से हमने प्राप्त की हो या किसी घटना से या किसी बड़े ने हमें कुछ समझाया हो, जब तक कि हम उस शिक्षा को अपने चरित्र में नहीं ले आते, यानी जब तक कि हम उस शिक्षा को आत्मसात नहीं करते, अपने आचरण में नहीं लाते, क्या उसका कोई अर्थ है? बिल्कुल नहीं। विश्वेश्वरैया चिकबल्लापुर के मिडिल व हाई स्कूल में पढ़े। जब उन्हें गॉड सेव द किंग, ईश्वर राजा को सुरक्षित रखे वाला गीत गाने को कहा गया, तो उन्हें पता चला कि भारत एक ब्रिटिश उपनिवेश है। अपने मामलों में भी भारतीयों को कुछ कहने का अधिकार न था। भारत की अधिकांश संपत्ति विदेशियों ने हड़प ली थी। क्या उनके घर में काम करने वाली नौकरानी विदेशी शासन के कारण गरीब है? यह प्रश्न विश्वेश्वरैया के मस्तिष्क में उमड़ता घुमड़ता रहा। राष्ट्रीयता की चिंगारी जल उठी थी और उनके जीवन में यह अंत समय तक जलती रही। विश्वेश्वरैया जब केवल चौदह वर्ष के थे, तभी उनके पिता पिता की मृत्यु हो गई। क्या वह अपनी पढ़ाई जारी रखें? इस प्रश्न पर तब विचार विमर्श हुआ जब उन्होंने अपनी माँ से कहा, अम्मा, क्या मैं बेंगलोर जा सकता हूँ? मैं वहाँ मामा रामैया के यहाँ रह सकता हूँ। वहाँ मैं कॉलेज में प्रवेश ले लूँगा। पर बेटा, तुम्हारे मामा अमीर नहीं हैं, तुम उन पर बोझ क्यों बनना चाहते हो? उनकी माँ ने तर्क किया। तब विश्वेश्वरैया ने जवाब दिया, अम्मा, मैं अपनी ज़रूरतों के लिए स्वयं कमाऊंगा। मैं बच्चों को ट्यूशन पढ़ा दूंगा। अपनी फीस देने और पुस्तकें खरीदने के लिए मैं काफ़ी धन कमा लूंगा। मेरे ख्याल से मेरे पास कुछ पैसे भी बच जाएंगे जिन्हें मैं मामा को दे दूंगा। विश्वेश्वरैया ने समझाया। उनके पास हर प्रश्न का उत्तर था। समाधान ढूंढने की क्षमता उनके पूरे जीवन में लगातार विकसित होती रही और इसी कारण वह एक व्यवहारिक व्यक्ति बन गए। यह उनके जीवन का सार था और उनका संदेश था, पहले जानो फिर करो। बड़े होकर यही विश्वेश्वरैया एक महान इंजीनियर बने। बच्चों, ये लिखा तो आर के मूर्ति ने है, लेकिन इसका अनुवाद अपनी भाषा में सुमन जैन ने किया है ताकि हम इसे समझ पाएं। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको विश्वेश्वरैया के बारे में बहुत कुछ समझ में आया होगा। अब देखिए, पाठ से कुछ प्रश्न हैं। जब हमने अध्याय को समझ लिया है तो प्रश्न के जवाब भी हमें आने चाहिए, है ना? पहला प्रश्न है, अपने घर के बरामदे में खड़े होकर छह वर्षीय विश्वेश्वरैया ने क्या देखा? तो आप इसके उत्तर में लिख सकते हैं, कि अपने घर के बरामदे में खड़े होकर छह वर्षीय विश्वेश्वरैया ने प्रकृति की शक्ति को देखा। आगे है, तुम्हें विश्वेश्वरैया की कौन सी बातें सबसे अच्छी लगी? तो बच्चों, मैं अगर मैं अपनी बात कहूँ तो मुझे विश्वेश्वरैया की बहुत सारी बातें तो अच्छी लगी, लेकिन एक बात जो सबसे अच्छी लगी वो यह थी कि पहले जानो फिर करो। इसके बाद है विश्वेश्वरैया के मन में कौन-कौन से सवाल उठते थे? तो विश्वेश्वरैया के मन में सवाल उठते थे प्रकृति को लेकर के, प्रकृति की शक्ति को लेकर के, गरीबी के विषय में कि गरीबी क्यों है, क्या उपनिवेश होने के कारण, ब्रिटिशी उपनिवेश होने के कारण गरीबी हमारे भारत में है। ऐसे तमाम जिज्ञासाएं प्रश्न के रूप में विश्वेश्वरैया के मन में उठती थी। इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि अभ्यास में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि वाक्य बनाओ। नीचे पाठ में से चुनकर कुछ शब्द दिए गए हैं, तुम इनका प्रयोग अपने ढंग से वाक्य को बनाने में करो। जैसे हरे भरे, उमड़ घुमड़, एक दूसरे, धीरे धीरे, टप टप, फटी पुरानी। अगर हरे भरे की बात करें तो ऐसे आप कह सकते हैं, वाक्य बना सकते हैं कि मध्य प्रदेश के घने जंगल हरे भरे हैं, उमड़ घुमड़ कर बादलों की गर्जना सुनाई दी, एक दूसरे से बुदबुदाने लगे, धीरे धीरे बूंद बूंद करके नदी बन जाती है। तो इस तरह से आप वाक्य बना सकते हैं। अब एक और प्रश्न आपके हिस्से में आया है कि इन वाक्यों को पढ़ो और इन्हें प्रश्नवाचक वाक्यों में बदलो। अब बच्चों, प्रश्नवाचक वाक्यों में बदलने का सबसे सरल तरीका तो यह है कि आप इन सभी वाक्यों के पीछे क्या लगा दें। जैसे क्या ज्ञान असीमित है, क्या आकाश में अंधेरा छाया हुआ था, क्या गड्ढे और नालियां पानी से भर गई, क्या उसने एक जलप्रपात का रूप धारण कर लिया, क्या राष्ट्रीयता की चिंगारी जल उठी थी, क्या मैं काफी धन कमा लूंगा। या फिर जहां पर जो शब्द दिए हुए हैं उनके स्थान पर उन शब्दों का लोप हो जाए और आप एक प्रश्न लगा दें। जैसे लिखा है ज्ञान असीमित है, तो आप इसको प्रश्न में बदल सकते हैं कि ज्ञान कैसा है, तब इसके उत्तर में आप कहेंगे कि ज्ञान असीमित है। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह अध्याय पूरी तरह से समझ में आया होगा और वीडियो पसंद भी आया होगा। तो आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को साझा कीजिएगा अपने दोस्तों, साथियों, मित्रों, सहपाठियों और परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी फिर आपसे जल्दी मुलाकात होगी अगले नए वीडियो में, अगली नई जानकारी में। तब तक के लिए आप सभी को बच्चों मेरा नमस्कार।